केँसे फ्रेंट्स मिरा नाब मारकेज़लिघितर पार्थी है चलिए मैं इस वीडियो में बताते हैं कि कैसे हम अपने बैक बैक आप जो हम लेते हैं उसे सर्वर कैसे करते हैं तो रीकवर करने के लिए हम अपने सर्वर पे चलते हैं सर्वर पे आने के बाद देखिए वारा बैक अप बिजार जो है ओपन हुआ है और एक हमारा फेल बैक अप हुआ है यहां पर देखिए ठीक है तो हम रीकवर कैसे करते हैं तो इसके लिए हम क्या करते हैं कुछ फाइल को delete करते हैं उसके वाद से चेक करते हैं recovery कैसे होती है हमारा माली SC का मैंने backup लिया था ये markander नाम का एक folder है ठीक है और यहां पर मैं double click करता हूं और राज नाम का जो document है इसको मैं delete करता हूं सपोच करते हैं हमसे गलती से delete हो गया है ठीक है और मैं इसको recover करके दिखाता हूं कि कैसे यह आता है तो इसके लिए मैं start पर आता हूं administrative tool पर आता हूं यहां पर windows backup पर क्लिक करता हूं continue करता हूं continue करने के बाद यहां पर एक option आपको दिख रहा है recover recover पर मैं click करता हूं तो recover करने के बाद कर रहा है कि the server name यह जो by default हमारा server करने मता रहा हूं मैं उस पर ही रहन देता हूं next करता हूं next करने के बाद देखिए बता रहा है 24 तारी को अपने backup लिया है जिस दिर मैं backup लेता हूं क्या होता बोल्ड हो जाता है ठीक है जिस दिर मैं backup successful हो जाएगा वो बोल्ड हो जाएगा अगर मैं पिछले दिनों भी लिया होता तो भी आपका होता कितने बज़े लिया है बारे बच के दस मिनट पे यह मारा टामी में बता रहा है ठीक है तो 24 तारीकों में लिया backup मैं next करता हूं next करने के बाद फिर से यहां से पूछ रहा है फाइल एंड फोल्डर को आप चाते है रिकवर करना या पूर्य वैलूम को ही चाते है रिकवर करना तो अगर आप चात करता हूं next करने के बाद यह जो मैं सर्वर का नेम दे रहा है मैं इसको spend करता हूं सी का मने backup लिया है मार करने नाम का फोल्डर में देखिए यहां पर दो option दे रहा है ठीक है तो यह मेरा delete हुआ था मुझे अगर recover करना है तो मैं यहां पर इसको select करता हूं और next करता हूं next कर करता हूं और recover करता हूं देखिए आपका recovery है और start हो गया है देखिए restore कर लिया यहां फाइल फिर हम करते हैं और चेक करते हैं किया वहां पे वह आ गया है कि नहीं आया पि मैं सी में आता हूँ, मारकंडे नाम का फोल्डर ओपेंड करता हूँ, यहां पर देखिए अलाज नाम का जो फाइल हमारा डिलीट हुआ था वो आ गया, तो आपने इस वीडियो में सिख्या कि कैसे हम फाइल को रीकवर करते हैं चलिए इस वीडियो में इतना ही